नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित। स्वागत है knowledge gate यूट्यूब चैनल के ऊपर। एक और नए कॉलेज की अपडेट लेके आए हैं। इस बार नंबर है iit jammu का। बहुत सारा प्यार आप लोग हर वीडियोस को दे रहे हैं, कमेंट्स भी कर रहे हैं, रेगुलर अपडेट करते रहेंगे जो जो कॉलेज के जैसे जैसे कट ऑफ आ रहे हैं। तो iit jammu अगेन, खासकर जो नॉर्थ के बच्चे उनके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर ऑप्शंस की बात करें, देखिए यहाँ पर एक अजीब चीज़ है जो आमतौर पे बाकी कहीं पे नहीं है। दोनों कोर्स एमटेक ही हैं, हालांकि एक एमटेक है थ्री ईयर, आप इसे काइंड ऑफ एमएस ट्रीट कर सकते हैं, है ना। बहुत ज़्यादा डिटेलिंग तो नहीं है, बट ये दोनों कोर्स हैं, एक है एमटेक टू ईयर, एक है एमटेक थ्री ईयर। तो दो ऑप्शन हमारे पास हैं। अगर हम बात करें एप्लीकेशन प्रोसेस की, तो अप्लाई तो ऑब्वियसली आपको वेबसाइट पे जाके करना है। बाकी कोप का हम पहले भी कई बार बता चुके हैं, सेपरेट वीडियो भी हमारे पास है, आप जाके चेक करिएगा सेम प्लेलिस्ट में। कोप पे रजिस्ट्रेशन सबको मैंडेटरी, वहीं पे आईआईटी जो भी कोर्सेज ऑफर कर रहा है वहीं से आप सेलेक्ट, सिलेक्शन लेंगे, स्पेशली फॉर एमटेक कोर्सेज। अब यहाँ पर जब हम एलिजिबिलिटी देखते हैं तो देखिए यहाँ पर क्लियर कट मेंशन है बीटेक, बीई और अलग से बताया एमएससी भी एप्लीकेबल है कंप्यूटर साइंस के अंदर। तो एमसीए मैं नहीं देख पा रहा हूँ, बट एमएससी यहाँ पर एप्लीकेबल है। Electronics engineering, mathematics and statistics candidate must have, ये इन्होंने एक बोल दिया है कि मिनिमम 300 तो होना ही चाहिए, और कैटेगरी में भी अगर आप हैं तो भी मिनिमम 200 होना चाहिए। और उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स, मैथमेटिक्स, स्टैटिक्स, वो सारे ब्रांच वाले भी यहाँ पे एलिजिबल हैं। ये सेम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है टू ईयर एमटेक जो कोर्स है उसके लिए भी, और बिल्कुल सेम क्राइटेरिया है जो हमारा थ्री ईयर वाला एमटेक कोर्स है उसके लिए भी। यहाँ पे इस बार वेबसाइट पे हालांकि स्पेशलाइजेशन नहीं दिए गए हैं। लास्ट एक दो साल तक स्पेशलाइजेशन की अंडरस्टैंडिंग थी, उनके इंडिविजुअल कट ऑफ भी हमारे पास है, तो मे बी या तो स्पेशलाइजेशन करना बंद कर दिया होगा या स्पेशलाइजेशन अभी भी होता होगा, यहाँ पे डिटेलिंग नहीं दी गई है। लास्ट डेट आ, कल है नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल, तो इसको जरूर क्रॉस चेक करिएगा और you know इससे ज़्यादा डिले मत करिएगा। अगेन रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के बारे में बोला गया कि किया जा सकता है, बट अभी कोई क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग नहीं है। मेरी अंडरस्टैंडिंग में नहीं होगा, बिकॉज अगर होना होता तो क्लियर कट पहले से बताते कि होगा, तो वो तो इंस्टीट्यूट अपने you know rights reserve करके चलते, बोल देते हैं जरूरत पड़ी तो करेंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है, नाइनटीन अप्रैल है, लेट मत करिएगा। वेबसाइट पे जाएंगे अप्लाई करने के लिए, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको नजर आएगा। तो यहाँ से आगे जाके आपको अप्लाई करना है। फीस 300 फॉर जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस वो सब, और एससी एसटी पीडब्ल्यू के लिए हो जाता है 200। तो ये भी एक मोटा मोटा स्टैंडर्ड ही है। कट ऑफ एक बार आपको बताते हैं क्या इंफॉर्मेशन, क्या डेटा हमारे पास है। तो for IIT Jammu MTech data science, MTech information security, MTech computer technology 583, 569, 560। आप लगभग लगभग अगर मैं बताऊं रैंक पे तो 1500 से 1800 के बीच, और मार्क्स अगर मैं आपको बताऊं इस बार के हिसाब से तो 53 से 51 के बीच, है ना। तो थोड़ा सा आप होपफुल हो सकते हैं और थोड़ा सा ये भी मान सकते हैं कि जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ेगा कट ऑफ थोड़ा ऊपर भी जाएगा, लेकिन हर साल थोड़ा बहुत वेरी करता है। तो मैंने मोटा सा रेंज आपको बता दिया, इसमें 200 400 और प्लस माइनस आप कर सकते हो। मे बी ऐसा ना हो कि फॉर एग्जांपल आपकी 2000 आप सोच रहे हो मेरा तो हो ही नहीं सकता, 1800 है, वो थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। तो 2000 या 2100 तक भी मुझे लगता है हो सकता है चांस आपका बन जाए अगर ये इसी तरह से वेरी किया तो। Placement अगेन क्योंकि जो डिपार्टमेंट है सेम डिपार्टमेंट अलग अलग कोर्सेज ऑफर करता है, तो यहाँ पे एवरेज जो हमें नजर आ रहा है वो आ रहा है 16.5 और हाईएस्ट नजर आ रहा है 43। तो Placement के तौर पे बोलना पड़ेगा खराब नहीं है, है ना। और समय के साथ जैसे मैं बोल रहा हूँ नए आईआईटीज भी समय के साथ पुराने हो रहे हैं, इंडस्ट्री से लिंक सुधर रहे होंगे, जो एल्यूमिनी है अच्छी अच्छी जगह बैठ रहे हैं वो भी फिर फर्दर अपने कॉलेज को डायरेक्टली इनडायरेक्टली सपोर्ट करते ही हैं, तो ये समय के साथ सुधरेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो अगर आपके लिए कॉलेज की लोकेशन सूटेबल है, आप इस you know range के अंदर मार्क्स ला रहे हैं, तो सिर्फ एनआईटी को ऑप्शन मान के मत चलिएगा, क्योंकि पुराना आईआईटी तो मिलेगा नहीं, but this can be a good option, है ना, this can be a very good option. तो अगेन इसको चेक करिए और बाकी जो आने वाली वीडियोस हैं उनके बारे में भी बैक टू बैक हम इंफॉर्मेशन लाते रहेंगे। जो जो कॉलेज का कट ऑफ जैसे जैसे आता रहेगा आप लोग को अपडेट करते रहेंगे। यस, भगवान आप सभी को खुश रखे। जय हिंद, जय भारत।